आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी और जायकेदार मछली के सालन की रेसिपी। बहुत ही आसान तरीके से हम आपको मछली का सालन बनाना सिखाएंगे, मगर इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, ऑल पर क्लिक करिए ताकि आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फिर इस मज़ेदार से टेस्टी सालन को बनाना स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? देखिए आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और जायकेदार मछली का सालन। स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप घर पर मछली को बना सकते हैं। तो यहाँ हमने बाम मछली ली है एक किलो, बहुत ही टेस्टी बनता है इसका सालन। आप चाहे तो कोई भी मछली ले सकते हैं। और इसको अच्छे तरीके से साफ़ करके धो करके इसका पानी हमने चलनी में रखकर निकाल लिया है। और अब हम इसको करेंगे मैरिनेट। तो इसको बाउल में डाल देंगे। बाम मछली भी काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में, आसानी से मिल जाती है ये। इसमें हम डालेंगे नमक, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और इसमें डालेंगे एक पूरे नींबू का जूस, एक पूरा नींबू जाएगा इसमें। अच्छे तरीके से निचोड़ कर डालेंगे नींबू को। तो इस तरीके से आप मछली के सालन को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। टॉस कर लेंगे इसे। और अब हम इस पर लगाएंगे हल्दी का पाउडर। तो पूरा एक चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे इसमें, कलर के साथ साथ टेस्ट भी आएगा। तो देखिए अच्छे तरीके से इसको मछलियों पर लगाएंगे। इस तरीके से लगा सकते हैं तो इस तरीके से लगाइए, वरना देखिए मैं तो इस तरीके से टॉस कर कर लगाती हूँ तो बहुत ही आसानी से लग जाता है मसाला सब पर। देखिए इस तरीके से टॉस कर लेंगे।
तो देखिए हल्दी नमक जो है सब पर अच्छे से लग गया है। और अब हम इसको ढककर रख देंगे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए। इससे जो है मछली की स्मेल जो होती है ना, हीक होती है, वो सारी ख़त्म हो जाएगी। तो इसे रख देंगे साइड में। तो यहाँ हमने पैन में तेल को डाल दिया है और तेल को गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है, इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ हमने टोटल चार प्याज ली है और उसको स्लाइस कर लिया है। इस तरीके से मछली में प्याज का बिरिस्ता बनाकर डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी सालन बन करके तैयार होगा। प्याज को अच्छे से फ्राई करना है। प्याज को एकदम गोल्डन फ्राई करेंगे। तो देखिए प्याज गोल्डन फ्राई हो गई है, इसे निकाल लेंगे। ये निकालने के बाद में भी पकते रहती है। तो देखिए इस तरीके से प्याज को निकाल लिया है और अब हम इसका पानी डालकर पेस्ट बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से पानी डालकर पेस्ट बना लिया है, इसे साइड में रख देंगे। और बचे हुए तेल में हम डालेंगे मछली को। फ्लेम को ऑन कर लेंगे, मछली को डालेंगे। एहतियात से डालिए, मछली के बहुत छींटे उड़ते हैं फ्राई करते वक्त। एक तरफ से मछली फ्राई हो गई है तो इसे पलट देंगे। एहतियात से पलटिए, ज़्यादा चम्मच चलाएंगे तो मछली टूट जाएगी। बस इस तरीके से एहतियात से इसे पलटना है। और देखिए कितना बढ़िया कलर आया है मछली पर। इस तरीके से फ्राई करके मछली का सालन बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और जायकेदार बनकर के तैयार होगा। आपको मेरी आवाज़ थोड़ी चेंज लग रही होगी क्योंकि मेरे गले में जो है खराश है, मगर मैं इसके बावजूद आपके लिए नई नई वीडियोस बनाते रहती हूँ। तो देखिए ये सारी फ्राई हो गई है तो इसे निकाल लेंगे और हम दूसरे बैच को फ्राई कर लेंगे। तो दूसरा बैच भी फ्राई कर लिया है। मछली का फ्राई किया हुआ तेल हमने इस बर्तन में डाल दिया है। अब हम इसमें और तेल डालेंगे। तीन से चार चम्मच जो है तेल डालेंगे इसमें और फ्लेम को ऑन कर लेंगे।
फ्लेम को ऑन कर दिया है और तेल को गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े गरम मसाले। तो यहाँ हम डालेंगे तीन तेज़ पत्ते, एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची और दस बारह दाने काली मिर्च के लिए है, ये भी डाल देंगे। मसालों को थोड़ा तड़कने देंगे। मसाले अच्छे से चटक गए हैं तो इसमें डालेंगे दो चम्मच भरकर अदरक और लहसुन का पेस्ट। फ्रेश पेस्ट लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। और यहाँ हम अदरक लहसुन को अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो अच्छे तरीके से भूनना है अदरक लहसुन को, लगातार चम्मच चलाते हुए भुनेंगे। अदरक और लहसुन अच्छे तरीके से भुन गए हैं तो इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ हमने एक चम्मच भरकर ली है तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और दो चम्मच भरकर लिया है धनिया पाउडर। ये डाल देंगे। मसाले डालते वक्त जो है गैस के फ्लेम को कम कर देंगे, वरना मसाले जो है जल जाएंगे। मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। पानी डालने की वजह से जो है मसाले जो है जलेंगे नहीं और अच्छे तरीके से भुन जाएंगे। मसाले अच्छे तरीके से भुन गए हैं तो इसमें प्याज का पेस्ट डालेंगे। बचे हुए पेस्ट में पानी डालकर अच्छे तरीके से मिक्स करके मसालों में डाल देंगे। किसी भी चीज़ को वेस्ट नहीं करना है। अच्छे तरीके से मिक्स करते हुए पकाएंगे। देखिए एकदम ग्रेवी जो है दानेदार हो गई है। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसको हम अच्छे से भूनते हुए पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे। तो ग्रेवी को जो है ढककर रख देंगे पाँच मिनट के लिए और धीमी आंच पर पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है ग्रेवी में और मसाले जो है अच्छे तरीके से पक गए हैं। मसालों से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है।
अब हम इसमें डालेंगे चार हरी मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर और थोड़ा सा नमक लिया है। तो नमक जो है हाथ रोक कर डालिए, क्योंकि पहले भी हमने मछली में नमक लगाया था। और अब हम इसमें डालेंगे फ्राई की हुई मछली और इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। तो जितनी भी ग्रेवी आप खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से डालिए और इसे मिक्स कर देंगे हल्के हाथों से। ज़्यादा मिक्स करेंगे तो इसके कांटे जो है टूट करके सालन में बिखर जाएंगे। बस इस तरीके से हल्के हाथों से मिक्स करना है। मछली सॉफ्ट होती है तो बहुत जल्दी मसालों के फ्लेवर को अब्जॉर्ब कर लेती है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे भी बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। और इसे ढककर रख देंगे सात से आठ मिनट के लिए। सात से आठ मिनट हो गए हैं, इसे खोल लेंगे। तो देखिए मछली का सालन जो है बनकर के तैयार हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ढककर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। इस तरीके से सारा ऑयल ऊपर आ जाएगा। पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम इसे खोल लेंगे। तो देखिए तेल जो है सारा ऊपर आ गया है और बहुत ही बढ़िया सालन बन करके तैयार हो गया है। इसे निकाल लेंगे हम। इस तरीके से निकाल लिया है मछली के सालन को। तो देखिए बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से हमने आपको मछली का सालन बनाना सिखाया है। अगर आपको हमारी ये मछली के सालन की रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना भूलिएगा मत। और सब्सक्राइब कीजिएगा Guldasta के किचन को। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।